Welcome दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल HerboHealth में। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हार्ट के बारे में। अब मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास काफ़ी कमेंट आते हैं, आप लोगों की कॉल्स आती हैं और आप पूछते हैं कि अगर हृदय को कैसे स्वस्थ रखें, अगर कोई बीमारी हो जाए तो उसको कैसे ठीक करें, और ये आप ayurveda की नज़र से बताइए कि ayurveda में क्या इसका इलाज है। ऐसे आप लोग हमसे सवाल करते हैं, तो इसलिए हमने आज की वीडियो ये हार्ट के ऊपर यानी कि हृदय के ऊपर बनाई है। अब देखिए, हार्ट का स्वस्थ होना और हार्ट में कोई प्रॉब्लम हो जाना यानी कोई बीमारी हो जाना, ये दोनों अलग अलग बातें हैं। पहले आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सबसे पहले ये जान लें कि हार्ट का जो बनावट है वो कैसे होती है और हार्ट एक्चुअल में हमारी बॉडी के अंदर कहाँ पे होता है। तो देखिए, हार्ट की जो बनावट होती है वो कुछ ट्रायंगल शेप में होती है, कुछ ऐसे होती है, त्रिकोण आकार में हमारा हार्ट होता है और ये सीने के ऊपर यहाँ पर होता है और थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ होता है। इसमें दो तरह की नलियां होती हैं, एक जिससे ब्लड पूरे शरीर में जाता है और एक वो नलियां जिनसे ब्लड शरीर से हार्ट में आता है। अब इनका क्या काम होता है नलियों का, मैं थोड़ा ये बता दूं आपको। देखिए, मैं चाहूंगा कि आसान शब्दों में, आसान लफ्जों में करूं, जिससे आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो शायद जो मेडिकल लैंग्वेज है वो ना समझ पाते हों, तो मेरी कोशिश रहेगी कि हम आसान लफ्जों में बात करें ताकि सब लोग समझ जाएं। अब क्या है कि जो नलियां ब्लड को दिल से बॉडी के अंदर पहुंचा रही हैं उनको हम कहेंगे आर्टरीज, और वो नलियां जो ब्लड को दिल में ला रही हैं, हार्ट में ला रही हैं, उनको हम कहेंगे वेन्स। जी हाँ दोस्तों, तो दो तरह की हो गई हैं, एक आर्टरीज हो गई है और एक वेन्स हो गई है। और बनावट मैंने बताई आपको कि त्रिकोण आकार का शेप होती है हृदय की, हार्ट की। अब हम बात करेंगे कि हार्ट करता क्या है, क्या काम है। तो हृदय का काम ये है कि पंप करना। हृदय पंप करता रहता है और वो क्या काम करता है कि ब्लड को पूरे बॉडी के अंदर पहुंचाता है। और ब्लड का क्या काम है? ब्लड का काम ये है कि सभी अंगों को पोषण और ऑक्सीजन देना, ये ब्लड का काम है। तो इसलिए मेन पार्ट है हमारे बॉडी का हार्ट। अब इससे जुड़ी हुई जो बीमारियां हैं उनकी बात करूं। देखिए, यूं तो हृदय में जो रोग होते हैं हृदय के, उसमें बहुत सारी बीमारियां होती हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ तीन बीमारियां बताऊंगा जिसकी कई सारी अलग अलग ब्रांचेस होती हैं बीमारियों की। उनमें से मैं आपको तीन बीमारियां बताऊंगा। एक है जिसको हम कहेंगे C A D. C A D की यहाँ पर फुल फॉर्म क्या होगी? Coronary artery disease, ये इसकी फुल फॉर्म होगी। देखिए, कोरोनरी आर्टरी डिसीज के बारे में बात करें सबसे पहले तो दिल का काम, जैसे कि आपको मैंने बताया कि दिल का काम होता है कि ब्लड को सप्लाई करना, पंप करना पूरे शरीर के अंदर। उसी तरह से दिल को भी जरूरत होती है ब्लड की सप्लाई की, और दिल में जो ब्लड की सप्लाई होती है वो तीन आर्टरीज होती हैं। अब बीमारी क्या होती है, सी ए डी होता क्या है? दोस्तों, कोरोनरी आर्टरी डिसीज में होता यह है कि ब्लड की सप्लाई नहीं हो रही है तो दिल को ना पोषण मिल रहा है ना ऑक्सीजन मिल रही है। इसकी वजह से दिल का वो हिस्सा जो डैमेज हो रहा है या डैमेज हो गया है उसे मायोकार्डियल इंफार्क्शन या एम आई कहते हैं, और आम भाषा में इसको हम हार्ट अटैक कहते हैं। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट दोनों अलग अलग हैं। इसमें होता यह है कि बहुत तेज दर्द होता है दिल में, जिसको एंजाइना का पेन कहते हैं। दोस्तों, इसकी जो जांच होती है, पता कैसे चलता है कि ब्लॉकेज कहाँ पे है, कौन से आर्टरीज में ब्लॉकेज है, इसकी जांच के लिए जो टेस्ट होता है उसको एंजियोग्राफी कहते हैं। उस टेस्ट के अंदर पता चलता है कि दिल के अंदर जो आर्टरीज हैं उनमें से कौन सी आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज हैं और कितने परसेंट ब्लॉकेज हैं, ये उस टेस्ट में क्लियर होता है। दोस्तों, दूसरी जो बीमारी है जो हृदय से जुड़ी है वो है वैल्वुलर डिसीज। वैल्वुलर डिसीज का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हृदय है हमारा उसमें कई तरह की वाल्व होती है और उनका काम ये होता है कि ब्लड को एक दिशा में बहाना। अब ये कौन कौन सी वाल्व होती हैं? एक होती है बाइकस्पिड वाल्व, एक होती है tricuspid valve, semilunar valves होती हैं। तो इनका काम होता है ब्लड का सर्कुलेशन एक तरफ को बहाना। अगर यही सर्कुलेशन जब ये वाल्व कमजोर पड़ जाती हैं तो जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो उल्टी दिशा में हो जाता है, जिसकी वजह से बीमारियां होती हैं। अब ये तो कई तरह की बीमारियां होती हैं, जैसे बाइकस्पिड वाल्व की भी बीमारी हो जाती है और ट्राइकस्पिड वाल्व की बीमारी हो जाती है। बाइकस्पिड वाल्व को एक नाम से और पुकारा जाता है जिसको हम कहेंगे माइट्रल वाल्व। तो इसी से जुड़ी जो बीमारी है उसका नाम है माइट्रल वाल्व स्टेनोसिस, ये बीमारी का नाम है। तीसरी बीमारी होती है जो कि हार्ट की मसल से संबंधित होती है, जिसको कहते हैं मायोकार्डियल डिसीज, जिसके अंदर या तो हार्ट सही तरह से सिकुड़ नहीं पाता है या सही तरह से फैल नहीं पाता है, तो इसको हम तीसरी बीमारी कहते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये तीन तरह की बीमारियां हैं। यूं तो मैंने कहा था आपसे कि कई तरह की बीमारियां इसी से जुड़ी हुई होती हैं, इन्हीं से रिलेटेड होती हैं। तो दोस्तों, ये तो थी कुछ बीमारियां जो मैंने आपको बताई। इसके अलावा और भी बीमारियां होती हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर की बीमारी होती है, या फिर हाइपरटेंशन होता है, उससे भी बीमारी होती है दिल की, या फिर किसी को ये प्रॉब्लम होती है कि उनके दिल में छेद होता है। तो इस तरह की अन्य और भी कई तरह की जो बीमारियां होती हैं जो दिल से जुड़ी होती हैं। अब हम बात करेंगे कि उन जांचों की जो कि दिल की आप जिनको पता लगा सकते हैं कि आपको कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, वो कौन कौन सी जांच हैं जो दिल के लिए की जाती हैं। उनमें सबसे अगर बात करें तो सबसे एक कॉमन जांच है जिसको कहते हैं ई सी जी। अब ई सी जी का काम है हार्ट से निकलने वाली जो इम्पल्स हैं उनकी जांच करना। दूसरी है इको, जिसके अंदर आप अगर ये कहूँ मैं सीधे लफ्जों में एक तरह से वो अल्ट्रासाउंड है जो कि दिल का अल्ट्रासाउंड है, जिसमें आपके दिल की शेप का पता चलता है, उसके आकार का पता चलता है और ये पता चलता है कि हाँ, ये भी पता चलता है कि वो कैसा काम कर रहा है, ये भी इको से पता चलता है। तीसरी जांच होती है एंजियोग्राफी, जिसके अंदर पता चलता है कि कौन सी आर्टरीज के अंदर ब्लॉक पूरी तरह से है या आंशिक तौर पे ब्लॉक है, ये पता चलता है एंजियोग्राफी से। तो ये थी कुछ जांच जो मैंने आपको बताई हैं जिनके ज़रिए से आप पता कर सकते हैं कि आपके हृदय में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपके हृदय को कैसे स्वस्थ रखें, आप अपने हृदय को कैसे स्वस्थ रखें और कैसे आप पता करें कि आपको कोई इंडिकेशन यानी कोई सिम्टम्स आपको मिल रहे हैं तो आप कैसे पता करें कि आपको कोई हृदय रोग है या नहीं। तो देखिए, उसकी छोटी छोटी सी कुछ बातें जिनको आपको ध्यान रखने वाली हैं। अगर आपके सीने में दर्द हो रहा है या आपके बाएं हाथ में दर्द होता है इस तरह से, या फिर आपकी जो पल्स रेट है वो बहुत ज़्यादा हो रही है, तो अब आप अपनी तरफ से कोई उपचार ना करके किसी विशेषज्ञ जो कि हृदय रोग विशेषज्ञ हैं उनसे कंसल्ट करें, उनसे बात करें, उनको जाकर के दिखाएं, अपनी जांच कराएं, तो आपको पता चलेगा कि आप हृदय के किसी रोग से पीड़ित हैं या नहीं हैं। और बात अगर करें कि अगर आपको कोई रोग नहीं है, ओके हैं आप, तो फिर आप अपने हृदय को स्वस्थ कैसे रखें, तो उसके लिए ये है कि ayurveda के अंदर हम बात कर रहे हैं तो अर्जुन की छाल है, लहसुन है, ये भी अच्छा माना जाता है, लहसुन का तेल है, ये भी अच्छा माना जाता है, और शंख भस्म है, ये भी अच्छा माना जाता है। तो ये कुछ ayurveda के उपचार हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि जो हृदय है वो एक ऐसा वाइटल अंग है, एक वाइटल ऑर्गन है आपके बॉडी का, जिसका ख्याल आपको बहुत अच्छे से रखना है। तो आप कॉम्प्रोमाइज़ ना करें किसी भी चीज़ से, और बॉडी का चाहे कोई भी अंग हो, लेकिन आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। अपने से कोई ट्रीटमेंट ना करें, विशेषज्ञ से सलाह लें। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके ऊपर हमने बात करी, हृदय के ऊपर बात करी हमने। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह की वीडियो हम और भी लेकर के आपके लिए आएंगे। कोशिश करेंगे कि जानकारी साझा करें। जानकारी को पाने के लिए ज़रूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।